जिजी कुछ पार्टी के लिए महिला ससक्तिकरन एक पोलिटिकल एजंडा हो सकता है। महिला ससक्तिकरन मान्य अद्यक्जी एक रादनीतिक मुद्दा हो सकता है। कुछ पार्टीयों के लिए महिला ससक्तिकरण का नारा एक चुनाव जीतने का एक अठियार हो सकता है परन्तु मेरी पार्टी और मेरे नेता नरेंद्र मोदी जी के लिए महिला ससक्तिकरण रादनितिक मुद्दा नहीं है फिर से सुनिये मेरी पार्टी और मेरे नेता नरेंद्र मोदी जी के लिए महिला ससक्तिकरन राज्जेती मुद्दा नहीं मानने तका सवाल है मानने अध्यक्जी किसी भी किसी भी सिद्धान के लिए किसी व्यक्ति या संस्था इसका आकलन करना है किसी दान के प्रती मान्यता कितनी द्रड है तो कोई एक गटना कोई एक कदम से नहीं बनाया जा सकता है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी जब संगठन का काम करते थे भारतिये जनता पार्टी के संगठन महासचीफ जे गुजरात प्रांट के और गुजरात में भारतिये जनता पार्टी की वरोद्रा कारेकारणी हुई थी उस अइतियासी कारेकारणी में मोदी जी के रोल के कारण ही भारतिये जनता पार्टी के संगठनात मकपदो में एक तिहाई रिजर्वेशन माताओ के लिए किया गया और ऐसा करने वाले मां गर्व से कह सकता हूं कि मेरी पार्टी सबसे पहली पार्टी है और मेरी party सबसे अंतिम party मानने जगजी मोदी जी जब मुख्यमंत्री थे धेर सारे लोगों को मुख्यमंत्री रहते हुए धेर सारी भेटे मिलती है ज़ादा से ज़ादा सभी लोग इसको तोसा खाना में आरक्सित रख्वा देते हैं मोदी जी ने उस वक्त नेनल किया था और सारवजनी गोशना भी कि थी कि जितनी भी बेट आएगी उसका उक्षन होगा और वो बच्चियों की पढ़ाई लिखाई के लिए ख़ल मानियत जग्जी सीम रहते हुए भी उनको प्रदान मंत्री देश की जनता ने चुना 2014 में उनको प्रदान मंत्री पट के प्रत्यासी घोसित करने के बाद चुना हुआ 30 साल के बाद इस देश की महान जनता ने पूर्ण बहुमत की एक सरकार मोदी जी के नेत्रुत में बनाने का मैंडिक और जब सरकार बनाने का समय आया तब मोदी जी का स्वाभाविक था कि मुख्यमंत्री पत्स से इस्तिफा देना और इस्तिफा देने के बाद ही वो प्रदान मंत्री बन सकते थे तो मुख्यमंत्री पत्स से जब मोदी जी ने इस्तिफा दिया तब इनके बैंक एकाउंट में मानने अद्रग्जी भाई उनको जवाब न दो इनके बैंक एकाउंट में जितना भी मुख्यमंत्री की तंख्वा से और जितना भी पैसा बचा था वो सारा का सारा गुजरात सचीवाले की वर्ग तीन और चार के करमचारियों की बच्चियों की पढ़ाई लिखाई के लिए मानने अद्रग्जी इसके लिए कोई सर्क्यूलर नहीं था इसके लिए कोई कानून नहीं बनाया था यही वो दी थी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देश भर में दिया और गुजरात में उनके प्रयासों से जन जागूती के माध्यम से कोई कानून के बगेर कोई कानून के बगेर लिंग अनुपात के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन करकर लाखो लाखो बेचियों को प्रेंजे मोड़ी जी